हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग अ विजिट टू Cambridge यानी लेसन नंबर 4, जो रेनबो क्लास 8 की लेसन नंबर 4 है, उसका आज हम लोग क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। और इसके पहले मैंने जो है इसका हिंदी अनुवाद दो भागों में अपलोड कर दिया है, part 1 और part 2 में उससे अपलोड किया है। तो अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोस को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग अ विजिट टू Cambridge का जो है क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, जो पहला क्वेश्चन है उसको हम लोग देखते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि name the book written by Stephen Hawking. तो देखिए, उस बुक का नाम बताना है जो स्टीफन हॉकिंग द्वारा <clears throat> लिखा गया है। ओके, तो फ्रेंड्स, हालांकि हम लोग जानते हैं कि स्टीफन हॉकिंग ने a brief of Cambridge time का, sorry, a brief history of time का जो, अ, बुक थी, उस नाम की बुक को स्टीफन हॉकिंग ने लिखा था। तो इसको आंसर में हम लोग कैसे लिखेंगे, चलिए वो भी देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जो आंसर आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि Stephen Hawking has written the famous book a brief history of time. तो आंसर हम लोग लिख लेंगे कि Stephen Hawking has written the book, the famous book a brief history of time. तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर 1 का पहला आंसर है जो आप लोग को इस समय दिखाई दे रहा है। तो स्टीफन हॉकिंग ने एक म-, म-, मशहूर किताब लिखी थी जिसका नाम जो है a brief history of time था। तो अब चलिए अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। फ्रेंड्स, सेकंड क्वेश्चन ये है कि what makes the different able, sorry, differently abled people stronger according to author. अच्छा, बोला जा रहा है कि अकॉर्डिंग टू ऑथर यानी लेखक के हिसाब से वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो डिफरेंट, अ, डिफरेंटली एबल्ड यानी जो विकलांग लोग हैं उनको वो चीज़ें मजबूत बनाती हैं। अर्थात लेखक के हिसाब से ऐसी कौन सी चीज़ है जो एक विकलांग व्यक्ति को मजबूत बनाती है, विकलांग लोगों को जो है मजबूत बनाती है। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए आंसर नंबर बी है जो बताया गया कि according to the author, author के हिसाब से द थिंग्स वह चीज़ दैट मेक्स डिफरेंटली एबल जो, जो अपंग लोगों को जो है बनाती है, the people stronger is seeing somebody like them. जब पीपुल मतलब जब लोग, people stronger is seeing somebody like them achieving something hung. देखिए, जैसा कि हम लोगों ने बुक में भी पढ़ा था कि एक एक अगर विकलांग व्यक्ति हो और वह अपने जैसा किसी ऐसे व्यक्ति को देख ले जो कि एक बड़ी कामयाबी को हासिल किया हुआ हो तो उसको देख करके उसके अंदर बहुत सारी शक्तियाँ जाग जाती हैं, उसके अंदर बहुत सारी जो है ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है। तो वही बात यहाँ पर लिखा गया है कि according to the author the things वह चीज़ दैट मेक्स डिफरेंटली एबल जो विकलांग लोगों को बनाती है पीपुल स्ट्रॉन्गर देखिए people stronger is seeing somebody like वो मजबूत लोग जब अपने जैसा किसी को देखेंगे अचीविंग समथिंग हंग कि उसने जो है कोई ग्रेट जो है अचीवमेंट को एक बड़ी कामयाबी को हासिल किया है तो उसको देख करके वो मजबूत हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन नंबर बी का आंसर नंबर बी था। आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सी को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए जो क्वेश्चन नंबर सी है वो ये है कि what is scientist message for disable वैज्ञानिकों का, वैज्ञानिक का डिसेबल पीपुल के प्रति मतलब विकलांग लोगों के प्रति कैसा मैसेज है, उसको हम लोग को बताना है, इस आंसर बुक में हम लोग को लिखना है। तो किस तरह का विकलांग लोगों के प्रति वैज्ञानिक का जो है मैसेज है, संदेश है। फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये आंसर नंबर थर्ड का आंसर है, क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर है। तो इससे पहले मैं बता दूं कि फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने और भी मैं बता दूं कि हम जितने भी लेसन्स आर्ट के मैंने हिंदी अनुवाद अपलोड किया है, उन सभी का मैंने क्वेश्चन आंसर भी अपलोड कर दिया है। क्लास सिक्स सेवन का सभी वीडियो का मैंने क्वेश्चन आंसर अपलोड कर दिया है। उन्हें अगर आप लोगों ने नहीं देखा और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के आप वहाँ से रेनबो क्लास सेवन की न्यू बुक पर क्लिक करेंगे, वहाँ से आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी क्लास सेवन की, और इसी तरह से आप क्लास सिक्स की भी सारी वीडियोस को देख सकते हैं। फ्रेंड्स चलिए अब आंसर को देखते हैं। The scientist gave a message, यहाँ पर जी ए बी ई गेव लिखा गया है। The scientist gave a message to disable people, to disabled. वैज्ञानिक ने जो है विकलांग लोगों को मैसेज दिया है दैट की they should concentrate on what they are good at. देखिए उन्होंने बताया है कि they should concentrate, उन्हें कॉन्सन्ट्रेट करना चाहिए, उन्हें ध्यान देना चाहिए on what they are good at, जिसमें वो जो है अच्छा कर सकते हैं। मतलब जिस कार्य में वो अच्छा कर सकते हैं उसी कार्य में उन्हें जो है अपना ध्यान लगाना चाहिए, ना कि किसी दूसरे कार्य में ध्यान लगाना चाहिए। अब ये नहीं कि कोई वो अच्छा कर रहा है दूसरे कार्य को कर करके और आपको उसमें इंटरेस्ट नहीं है, आप, आप उसके बावजूद भी आप उस कार्य को करने जाते हैं तो आप उसमें विफल हो जाएंगे। तो आपका जिसमें इंटरेस्ट है आपको वही कार्य करना चाहिए, यही साइंटिस्ट का मैसेज है। अब चलिए लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फ्रेंड्स जो ये लास्ट क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं वो ये है कि the writer express his great gratitude, जो लेखक है उसने जो है अपनी महान धन्यवाद को जो है दिया है टू स्टीफन हॉकिंग, स्टीफन हॉकिंग को। देखिए द राइटर एक्सप्रेस, राइटर ने व्यक्त किया है his great gratitude to Stephen Hawking. Stephen Hawking से उसे जो है मिलने का मौका मिला तो उसने जो है उन्हें धन्यवाद कहा है। व्हाट इज ग्रेटिट्यूड फॉर, तो उसने लेखक को जो है किस बात के लिए धन्यवाद दिया है। तो चलिए इसको भी हम लोग देख लेते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग को यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा होगा the writer express his great gratitude Stephen Hawking. Writer ने स्टीफन हॉकिंग को धन्यवाद दिया है फॉर गिविंग हिम टाइम, उन्हें अपना समय देने के लिए, फ्रॉम हिज बिजी रूटीन, अपने व्यस्त रहने के दौरान, and giving the author inspiration, और लेखक को जो है कुछ सीख देने के लिए, to help make his life better, कि वह अपने जीवन को बेटर बना सके, अपने जीवन को और अच्छा बना सके। तो इन सभी चीज़ों के लिए लेखक ने ऑथर को जो है धन्यवाद दिया है, उनका जो है अभिवादन करता है। तो फाइनली इस आंसर में यह बताया गया है कि लेखक ने स्टीफन हॉकिंग को इसलिए धन्यवाद दिया है क्योंकि उन्होंने अपने बिजी रहने के दौरान भी लेखक को उनसे मिलने का अपना समय, समय दिया है, उनसे अपनी कुछ ऐसी भावनाओं को शेयर किया है जिससे कि फिरदौस कांगा को अपने जीवन जीने में काफ़ी आसानी हो। तो इस बात से फिरदौस कांगा ने स्टीफन हॉकिंग को धन्यवाद दिया है। आई होप फ्रेंड्स कि ये आप लोग को बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा और इसमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए फ्रेंड्स, अब वर्ड पावर को देख लेते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि सर वर्ड पावर आप बता दीजिए, तो मैं बताना चाहूँगा कि इसमें जो है लिखा गया है choose the word from the box which can be situated from the given sentences. यहाँ पर देखिए मैं बिना देरी करते हुए बता दे रहा हूँ, पहला जो दिया गया है ये, ये बताया गया है कि one who can not see, वो कौन व्यक्ति है जो देख नहीं सकता। तो आप लोग जानते हैं कि जो ब्लाइंड लोग होते हैं, अंधे लोग होते हैं, यहाँ पर देखिए B L I N D लिखा गया है, ब्लाइंड मीन्स होता है अंधा, तो अंधे व्यक्ति जो है देख नहीं सकते। सेकंड ये है कि who one who can not hear, वह कौन सा व्यक्ति है या वह कौन है जो सुन नहीं सकता। तो डीप लोग जो होते हैं, जो बहरे लोग होते हैं, वो सुन नहीं पाते हैं। थर्ड है कि one who can not speak, वो कौन है जो बोल नहीं सकता। तो डम, डम मीन्स होता है गूंगे, ठीक ना, तो गूंगा जो होता है वो कभी बोल नहीं सकता है। फोर नंबर वाला है कि what, sorry, one who can walk can not walk, तो one who can not walk, वह कौन है जो चल फिर नहीं सकता है, घूम नहीं सकता है, चल फिर नहीं सकता है, तो वो है लैम। लैम मीन्स होता है लंगड़ा।
अब देखिए लास्ट यहाँ पर बताया गया कि one who can not read और राइट, यहाँ पर कौन ऐसा है जो लिख और जो है पढ़ नहीं सकता है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इलिटरेट जो लिखा गया है ये आप लोग का जो है पाँचवें नंबर में यानी ई में भर दिया जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग look at the following words देख रहे हैं, तो इसमें ज़्यादा ज़रूरी है नहीं बताना। तो मुझे उम्मीद है कि ये स्टीफन हॉकिंग का जो क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो है आप लोग को बहुत पसंद आया होगा, और मैं आगे भी बहुत सभी लेसनों का जो है क्वेश्चन आंसर वीडियो लाऊंगा, और मैंने ऑलरेडी बहुत सारे लेसनों का जो है हिंदी अनुवाद और उनके क्वेश्चन आंसर को अपलोड कर दिया है। तो फ्रेंड्स आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।